इकाई 27 सागरीय संसाधन, मरीन रिसोर्सेस। सागरीय संसाधन से तात्पर्य महासागरीय जल तथा नितल से संबंधित जैविक व अजैविक संसाधनों से है। इन संसाधनों की सबसे बड़ी विशेषता इनका नवीकरणीय होना है। प्राचीन काल से ही मनुष्य सागरों का विभिन्न रूपों में उपयोग करता आ रहा है। वर्तमान समय में भी विश्व की बढ़ती जनसंख्या के कारण खाद्य पदार्थों एवं खनिजों की बढ़ती मांग के कारण इन संसाधनों का महत्व अधिक बढ़ गया है। परिणाम स्वरूप वर्तमान में सागरीय संसाधनों के दोहन के लिए विश्व के सभी देश अपने प्रौद्योगिकी एवं कौशल विकास पर ज़ोर दे रहे हैं। सागरीय जीवों को उत्पादन एवं उत्पादकता में वृद्धि के लिए सागर कृषि, जल कृषि एवं सागर जंतु संवर्धन आदि विधियों का उपयोग किया जा रहा है। सागरीय जल एवं निक्षेपों में स्थित खनिज पदार्थों के विदोहन की होड़ लग गई है। सागरीय संसाधनों में विविध प्रकार के जैविक एवं अजैविक संसाधन होते हैं। नदियाँ तथा सागरीय वनस्पति सागरीय संसाधनों के दो प्रमुख स्रोत हैं। नदियाँ स्थलीय भागों से विभिन्न प्रकार के पदार्थों को सागर में पहुंचाती है तथा कुछ संसाधन पौधों द्वारा छिछले जल में तैयार किए जाते हैं। सागरीय संसाधनों में खनिज संसाधनों के अलावा कई तरह के विटामिन एवं औषधियाँ भी सम्मिलित हैं, जो सागरीय जल में निहित है। सागरीय संसाधनों का वर्गीकरण इसके चार वर्ग हैं। सागरीय जैविक संसाधन, सागरीय खनिज संसाधन, ऊर्जा संसाधन, ताज़ा जल संसाधन। सागरीय जैविक संसाधन के दो वर्ग, खाद्य संसाधन एवं अखाद्य संसाधन। खाद्य संसाधन के भी दो वर्ग, जंतु संसाधन, पादप संसाधन। जंतु संसाधन के चार वर्ग, मछली, झींगा, केकड़ा, जंतु, प्लैंकटन। पादप संसाधन के भी दो वर्ग, सागरीय घास एवं पादप प्लैंकटन। अखाद्य संसाधन के भी दो वर्ग, प्रवाल एवं सीप। सागरीय संसाधनों का वर्गीकरण के अंतर्गत नंबर दो, सागरीय खनिज संसाधन के भी दो प्रकार हैं, स्थिति के आधार पर एवं प्रकृति के आधार पर। स्थिति के आधार पर के तीन वर्ग, महाद्वीपीय मग्न तटों पर निक्षेप के रूप में खनिज, नंबर दो, महाद्वीपीय ढालों पर पाए जाने वाले खनिज, नंबर तीन, गहरे सागरों की तली पर पाए जाने वाले निक्षेप। प्रकृति के आधार पर के भी तीन वर्ग हैं, धात्विक खनिज, ईंधन खनिज, निर्माण सामग्री। ईंधन खनिज के दो वर्ग हैं, पेट्रोलियम, प्राकृतिक गैस, और निर्माण सामग्री के दो वर्ग हैं, ग्रेवल एवं रेत।
ऊर्जा संसाधन। ऊर्जा संसाधन के दो वर्ग, परंपरागत ऊर्जा एवं गैर परंपरागत ऊर्जा। परंपरागत ऊर्जा के दो वर्ग, खनिज तेल एवं प्राकृतिक गैस, और गैर परंपरागत ऊर्जा के तीन वर्ग, ज्वारीय ऊर्जा, तरंग ऊर्जा, बायोमास ऊर्जा। पृष्ठ संख्या 202 सागरीय जैविक संसाधन, मरीन बायोटिक रिसोर्सेस। सागरीय जीवों के आवास के अनुसार सागरों को सागर की ऊपरी सतह, मध्यवर्ती मंडल तथा गहरे सागरीय नितल के रूप में वर्गीकृत किया जाता है। सागरीय क्षेत्रों में जंतुओं के लंबवत भ्रमण करने से आहार तथा पोषक तत्व ऊपरी सतह से नीचे की ओर स्थानांतरित होते रहते हैं। सागर की ऊपरी सतह को प्रकाशित परत, फोटिक लेयर भी कहते हैं। प्रकाशित परत में एक कोशिका वाले पादप प्लैंकटन प्रकाश संश्लेषण की प्रक्रिया द्वारा अपनी वृद्धि करते हैं। इस परत को सागरीय हरा चारागाह, मरीन ग्रीन पैस्चर कहते हैं। सागरीय बायोम के अंतर्गत सागरीय पर्यावरण में पनपने वाले पौधों एवं जंतुओं के समुदाय एवं उनके आवासीय पर्यावरण को सम्मिलित किया जाता है। सागरीय बायोम को पलाजिक बायोम तथा नितलीय बायोम में वर्गीकृत किया जाता है। सागरीय जीवों को आवास के आधार पर प्लैंकटन, नैक्टन तथा बेंथस में वर्गीकृत किया जाता है। प्लैंकटन सागर के प्रकाशित मंडल में तैरते पादप प्लैंकटन तथा जंतु हैं। नेक्टन समूह के अंतर्गत बड़े आकार वाले तथा शक्तिशाली तैरने वाले जंतु आते हैं। सागर के तली में रहने वाले पौधे तथा जंतुओं को तलवासी या बैंथस कहते हैं। सागरीय जीवों में प्रवाल का प्रमुख स्थान है, इसी कारण इन्हें सागरीय वर्षावन कहते हैं। वास्तव में प्रवाल महासागरीय जैविक समुदाय की आधारशिला है। सागरीय जैविक स्वास्थ्य प्रवाल की समृद्धि पर निर्भर करता है। भूमंडलीय ताप वृद्धि के कारण सागरीय जल के तापमान में वृद्धि से प्रवाल विरंजन के कारण सागरीय पारिस्थितिक तंत्र संकटापन्न हो गया है। समस्त सागरीय क्षेत्र की नेट प्राथमिक उत्पादकता 55 into ten to the power nine है। खाद्य संसाधन, फ़ूड रिसोर्सेस। मानव आहार के रूप में प्रोटीन युक्त खाद्य पदार्थ तथा जंतुओं के लिए खाद्य पदार्थ की उपलब्धता के रूप में सागरीय खाद्य संसाधन का महत्व है। सागरीय संसाधनों में सर्वाधिक आय व्यापार तथा परिवहन से होता है, जबकि मछलियों का आय के संदर्भ में द्वितीय स्थान है। अधिकांश मछलियों का उपयोग पशु आहार के रूप में किया जाता है। मानव जाति के लिए भी मछली का सेवन लाभदायक होता है, क्योंकि मछलियाँ प्रोटीन तथा विटामिन का महत्वपूर्ण स्रोत होती है।
मत्स्यन, फिशिंग्स। विभिन्न साधनों एवं विधियों द्वारा प्रत्यक्ष रूप से मछलियों के पकड़ने को मत्स्यन कहते हैं। सागरीय जल के ऊपरी भाग में रहने वाली मछलियों को क्लूपियाड कहते हैं। इसके अंतर्गत हेरिंग, सार्डाइन, मैनहेडन, एंकोवी आदि प्रमुख है। गहरे सागर की तली में रहने वाली मछलियों को गैडवायड कहते हैं, जिसके अंतर्गत cod, haddock, hake, tuna, mackerel आदि प्रमुख हैं। मत्स्यन का सर्वाधिक विकास उत्तरी गोलार्ध में हुआ है। मध्य अक्षांशीय क्षेत्र के महाद्वीपीय मग्न तट मछली पकड़ने के बृहत्तम क्षेत्र हैं। उत्तरी गोलार्ध में ठंडे सागरीय जल वाले भागों में मत्स्यन का विकास निम्न कारणों से हुआ है। नंबर एक, मछली की खास प्रजाति की अधिक संख्या में उपस्थिति। नंबर दो, मानव आहार के रूप में मछलियों की अधिक मांग। नंबर तीन, मछली पकड़ने की उत्तम विधियों एवं सामग्रियों का होना। नंबर चार, मछलियों के रखरखाव, केनिंग व भेजने की उत्तम व्यवस्था। नंबर पाँच, एकाकी प्रजाति की भरमार नहीं, कई प्रकार की मछलियों का मिश्रण। विश्व के प्रमुख मत्स्यन क्षेत्र, major fishing region of the world. Number एक, उत्तर पश्चिमी प्रशांत महासागरीय क्षेत्र। नंबर दो, उत्तर पूर्वी अटलांटिक क्षेत्र। नंबर तीन, दक्षिण पूर्वी प्रशांत महासागरीय क्षेत्र। नंबर चार, पश्चिमी मध्य प्रशांत महासागरीय क्षेत्र। पृष्ठ संख्या 203। वैश्विक स्तर पर मछलियों की सकल पकड़ में प्रशांत महासागरीय क्षेत्र का योगदान तिरपन प्रतिशत, अटलांटिक महासागर का 40 प्रतिशत, हिंद महासागर क्षेत्र का 5 प्रतिशत तथा भूमध्य सागर का दो प्रतिशत है। भारत में सागरीय मत्स्यन का भरपूर विकास नहीं हो पाया है। इसके विकसित न होने के निम्न कारण हैं। नंबर एक, उष्णकटिबंधीय जलवायु। नंबर दो, तट के सहारे पर्याप्त संख्या में खाड़ियों, एस्चुअरी तथा बैकवाटर आदि का प्रभाव। नंबर तीन, मत्स्यन की मौसमी प्रवृत्ति। नंबर चार, मछली पकड़ने की पुरानी तकनीक तथा पुराना उपकरण। नंबर पाँच, मछलियों के रखरखाव की आधुनिक तकनीक तथा संसाधनों का अभाव। सागरीय कृषि, मरीन एग्रीकल्चर। कुछ खास विधियों द्वारा कुछ विशिष्ट मछलियों को संरक्षित कर उनका प्रजनन तथा उत्पादन करके बाजार में बेचने की समस्त प्रक्रिया को सागरीय कृषि कहते हैं। ये जल कृषि का ही विस्तारित रूप है। जापान, चीन, जावा तथा अन्य कई देशों में ये प्राचीन काल से प्रचलन में है। सागरीय कृषि के अंतर्गत सम्मिलित किए जाने वाले सागरीय जीवों में oyster, mussels, scallops, shrimp, carp, salmon, trout, catfish, tuna आदि प्रमुख है। जनसंख्या में वृद्धि के कारण खाद्य पदार्थों की मांग में दिन प्रतिदिन वृद्धि हो रही है। भविष्य में स्थलीय क्षेत्रों से इस बढ़ती मांग की आपूर्ति संभव नहीं है, अतः लोगों का ध्यान सागरों तथा महासागरों की ओर हुआ। सागरीय पर्यावरण के सतत विकास के लिए ये आवश्यक है कि सागर से मछलियों के शिकार की तुलना में उनकी खेती करना अधिक टिकाऊ है। सागरीय खेती के अंतर्गत ऑयस्टर की खेती सर्वाधिक प्रचलित है।
इसमें सबसे पहले ऑयस्टर के अंडों को एकत्रित किया जाता है, तत्पश्चात नए सागरीय स्थानों में बीजन के लिए उपयोग में लाया जाता है। ऑयस्टर की खेती के लिए जापान में निलंबन कृषि तथा ऑस्ट्रेलिया के न्यू साउथ वेल्स में रैक एवं स्टिक कृषि प्रणाली आदि का विकास किया गया है। मछलियों की कृषि में सबसे अधिक कठिनाई उनकी गतिशीलता है। सागर जंतु संवर्धन, ओशन रेंचिंग। सागरीय स्तनधारी जंतुओं जैसे डॉल्फिन, व्हेल, सून्स के पालन एवं प्रशिक्षण को सागर जंतु संवर्धन या सागर पशुपालन कहते हैं। वर्तमान में सागर पशुपालन अपनी प्रारंभिक अवस्था में है। भविष्य में इसके विकास की अपार संभावना है। व्हेल मछली के पकड़ने के कार्य को व्हेलिंग कहा जाता है। खनिज संसाधन, मिनरल रिसोर्सेस। सागरीय क्षेत्र खनिज संसाधनों से समृद्ध है। ये सागरीय जल में घोल के रूप में तथा सागरीय तली पर निक्षेपों के रूप में पाए जाते हैं। सागर तटीय क्षेत्रों में सागरीय जल को वाष्पन बेसिनों में रोककर सौर्यिक ताप से सुखाकर नमक प्राप्त किया जाता है। सागरीय नमक का उपयोग रासायनिक कारखानों में किया जाता है तथा शोधन के बाद मानव उपयोगी बनाया जाता है। भारत में गुजरात, महाराष्ट्र तथा तमिलनाडु के तटीय भागों में सागरीय जल से नमक प्राप्त किया जाता है। अकेले गुजरात देश के कुल नमक का 50 प्रतिशत उत्पादन करता है। जल में घुले खनिजों को विभिन्न विधियों से अलग किया जाता है। सागरीय जल का शोधन करके उसे ताजे जल में परिवर्तित करके प्राप्त पेयजल को निर्मित जल मैन्युफैक्चर्ड वाटर कहते हैं। सागरीय निक्षेपों के खनिज महाद्वीपीय मग्न तट, महाद्वीपीय ढाल एवं गहरे सागरीय क्षेत्रों में पाए जाते हैं। महाद्वीपीय मग्न तट एवं ढालों की सतह पर निक्षेपित पदार्थों में जिरकन, मोनाजाइट, गोल्ड प्लेसर, हीरा, प्लैटिनम, गंधक तथा कई प्रकार के निर्माणक पदार्थ जैसे रेत, बजरी तथा बोल्डर पाए जाते हैं। भारत में मोनाजाइट तथा जिरकन के भंडार केरल तट के पास प्लेसर निक्षेप के रूप में है। पृष्ठ संख्या 204। भारत में मोनाजाइट का विश्व में बृहत्तम भंडार है। ऑस्ट्रेलिया के तटीय भागों में रूटाइल खनिज पाया जाता है। ये टिटेनियम डाइऑक्साइड होता है, जिसका उपयोग वेल्डिंग छड़ों पर कोटिंग के लिए होता है। मैग्नेटाइट खनिज का संबंध ज्वालामुखी शैलों से होता है। इस दृष्टिकोण से परिप्रशांत मेखला संसाधन समृद्ध है। कैसीटराइट एक प्रकार का टिन खनिज है जो ग्रेनाइट शैल के अपक्षय होने से अलग होता है। थाईलैंड, मलेशिया तथा इंडोनेशिया में इस खनिज के सर्वाधिक भंडार हैं। सोने का जमाव अलास्का, ओरेगन, चिली, दक्षिणी अफ्रीका एवं ऑस्ट्रेलिया के मग्न तटों पर पाया जाता है। फॉस्फोराइट सागर तटीय क्षेत्रों में पंख तथा रेत के रूप में मिलता है। मग्न तटों एवं ढालों में ये नोडुल के रूप में होता है तथा इनका उपयोग उर्वरक निर्माण में किया जाता है।
गहरे सागरीय निक्षेपों में मैंगनीज पिंड सर्वाधिक महत्वपूर्ण है। प्रशांत महासागर में इसका सर्वाधिक भंडार है। मैंगनीज नॉड्यूल्स में कई खनिज प्राप्त होते हैं, जिनमें मैंगनीज तथा लोहा का प्रतिशत सबसे अधिक होता है। महाद्वीपीय मग्न तटों की नितल संरचनाओं में खनिज तेल तथा प्राकृतिक गैस के अपार भंडार की संभावना है। सागर से प्राप्त किए जाने वाले खनिज संसाधनों का 90 प्रतिशत इन्हीं दोनों खनिजों का होता है। अपतटीय क्षेत्रों जैसे मैक्सिको की खाड़ी, अलास्का, फारस की खाड़ी, ऑस्ट्रेलिया, इंडोनेशिया तथा भारत में कोंकण तट, गुजरात तट, कोरोमंडल तट, सुंदरवन तथा अन्य क्षेत्रों से खनिज तेल प्राप्त हो रहा है। सागरीय ऊर्जा संसाधन, मरीन एनर्जी रिसोर्स। सागरीय क्षेत्र में ऊपरी गर्म तथा निचले ठंडे जल के मध्य तापमान में अंतर से विद्युत जनन होता है। समुद्री क्षेत्र से ज्वारीय ऊर्जा एवं तंग ऊर्जा का उत्पादन होता है। ज्वारीय ऊर्जा के विकास के लिए दो दशाओं का होना आवश्यक है। नंबर एक, दीर्घ ज्वारीय परिसर। नंबर दो, संकरा जलमार्ग। अतः जिन तटीय क्षेत्रों में ये दशाएँ सुलभ होती हैं, वहाँ बिजली उत्पन्न की जा सकती है। ज्वारीय विद्युत उत्पादन के लिए पाँच मीटर न्यूनतम ज्वारीय परिसर होना आवश्यक है, जबकि अधिकांश सागर तटीय क्षेत्रों में दो मीटर या उससे कम ज्वारीय परिसर है। अतः ज्वार द्वारा बिजली उत्पन्न करने के सीमित क्षेत्र हैं। ज्वारीय विद्युत उत्पादन के लिए संकरी खाड़ी क्षेत्र का होना भी आवश्यक है। वहीं बिजली का उत्पादन ज्वारीय चक्र।